Question number 58 में हमने शोर करना है कि the line segment of the tangent line to the graph this one is function जो tangent line बनती है हमने इसकी equation find करनी है और वो कहते हैं कि x-axis और y-axis means इसके x-intercepts और y-intercepts वो क्या करते हैं इस tangent line को point of tangency के उपर जिसके उपर tangent बना हुआ है उसके उपर bisect करते हैं मुर्लाब दो equal हिसों में divide कर दिए है that means के जहां पर ये y-intercept है जहां पर ये x-intercept है ये जो अगर हम ये point इसको x0, y0 अगर हम point of tangency के हैं मेंस कि इसके उपर tangent है तो ये tangent का distance, ये वाला distance y-intercept तक और ये वाला distance x-intercept तक ये दोनों क्या है equal है, bisect means कि दो equal parts में इसको divide कर दोता है तो आपने function इसका graph देखा होगा, इस तरह का बनता है ये जो मैंने हमें draw किया हूँ है, ये ये तिके तुशी लिए मैंने वैसे draw किया you don't need to draw it अब हमें क्या चाहिए, हमें equation of tangent line चाहिए तो हमने कहा हूँ है कि x-not y-not क्या है वो point है जिसके उपर tangent line draw होती है तो x-not हमारे पास already x-not है, उसका x-not use करेंगे y-not जा है x-not 1 over x-not ठीक है अब equation of tangent line क्या है y-y-not is equal to m slope of tangent line x- x-not इसके लामें slope चाहिए तो वो कहां से हाईगी इस function से, इस काम derivative ले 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 ये actually x-power minus 1 है जिब इसका derivative लेंगे तो power front के आज़े, जिए power में से 1 minus हो जाएगा that gives us 1 divided by x-square minus 1 by x-square ठीक है, अब ये चून की x-not की उपर find कर रहे है तो ये बन जाएगा हमारा slope minus 1 over x-not का square अब इसमें हम varies put कर देते है y-not की जगह पे y-not की जगह पे उसकी value y-not की जगह उसकी ये value slope की जगह उसकी value और बाकि x minus x-not as it is आगे अब minus 1 over x-not square को multiply कर दे x के साथ और इसके साथ ये plus 1 over x-not, इसका एक x-not जा है ये minus, minus plus 1 over x-not square है, into x-not ये एक इसके साथ कर जा तीचरे plus 1 over x-not आगे इसको दूसरी साथ पर लेके हैं तो ये plus हो जाएगा 1 over x-not plus 1 over x-not क्या बन जाता है 2 x-not 2 divided by x-not तो ये मरे पास equation of tangent line है अब हमने x से intercepts निकालने तो x intercept के लिए पहले y intercept के लिए हम क्या कहते है x को 0 put कर देते है जब x को 0 put करेंगे तो ये खत्म हो जाएगा y के वे लिए क्याएगी 2 over x-not जब x 0 है तो y is 2 over x-not x intercept के लिए हम y को 0 put कर देते है जब इसमें y को 0 put करेंगे इसको दूसरी सेट पे लाएं तो 1 over x0 square x is equal to 2 by x0 अब x0 को दूनों सेट पर multiply कर दें तो x is equal to x0 square को x0 square into 2 by x0 तो यह x के साथ cancel हो जाएगा तो 2x0 आ जाएगा तो हमारे पास 2x0 आ जाएगा अचा चुँंकि इसका हमने थोड़ा से simplify further क्या किया कि इसको हम लिख सकते हैं 2 into इसवाल एकको हम लिख सकते हैं 2 divided by x0 और 1 over x0 की वे जिए हमें already given है हमने calculate की विए तो this becomes 2 times y0 एक point हमारे पास 0, 2 times y0 आ गया which is y-intercept और x-intercept हमारे पास c आ गया अब वो कहते हैं कि इन दोनों से distance हैं होना चाहिए किस चीज़ का x0 का तो हम distance point करते हैं पहले y-intercept से और फिर हम उसी point का उस tangential point of tangency का x-intercept से distance point करते हैं चक करते हैं कि same आता है कि नहीं आता है अगर same आता है तो हम कहते हैं कि prove हो गया तो उसके लिए distance formula में यूज किया है ठीक है यह x2-x1 का whole square plus y2-y1 का whole square square root यह distance का formula है तो x अगर हम इसको x2 कहे दें और y2 और x1 y1 तो x2 minus x1 का square आ गया plus y2 minus y1 का square इसको अगर हम फर्दर simplify कर दें तो इस वेकम्स x0 का square और y0 minus 2 y0 क्या आता है माइनस y0 तो इसको square लेंगे तो अगें y0 का square अब हम इसी point का x-intercept से distance निकालते हैं तो वो क्या हैगा यह अगर इसको अगें हम x2 y2 और इसको x1 y1 का दें तो x2 minus x1 का square y2 minus y1 का square यहां से क्या चीज आएगी minus x0 minus x0 का square क्या हैगा x0 square और यह चुंकि y0 है तो y0 का square अगें y0 तो दोनों सेम आ रहे हैं तो यह उसको bisect कर दो 5th देड़िंग झालक के टाएगी